जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RADIANT Army Academy के यूट्यूब चैनल पर। मैं Abhinav आपका दिल से अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग एक नया टॉपिक ब्रिटिश शासन में भू राजस्व व्यवस्था को डिस्कस करने वाले हैं कि ब्रिटिश शासनकाल में भू राजस्व को वसूलने के लिए क्या-क्या पॉलिसी लगाया गया था और उससे रिलेटेड जो भी सवाल होंगे उसको हम लोग एमसीक्यू के माध्यम से डिस्कस करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला सवाल है आज का कि इस्तमरारी बंदोबस्त किसने लागू किया। मतलब हमसे ये पूछ रहा है ये जो इस्तमरारी बंदोबस्त है इसको किसने लागू किया। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसके बेसिक पॉइंट को समझते हैं, फिर से रिलेटेड जो भी सवाल होंगे उसको हम लोग, उस वो हम लोगों से बन ही जाएगा। तो सबसे पहले इस्तमरारी बंदोबस्त से पहले एक हम एक नए बंदोबस्त की बात करते हैं जिसका नाम है इजारेदारी या पंचसाला व्यवस्था। बातों को समझना है, फिर उसके बाद हम एक दूसरे से रिलेट करेंगे। बात यह है 1772 की बात है, ये 1772 की, जब बंगाल का गवर्नर बनकर आया वॉरेन हेस्टिंग्स। ध्यान से समझना है हमने क्या कहा कि ये बात 1772 की है, जब बंगाल का गवर्नर बनकर आया वॉरेन हेस्टिंग्स। एक लॉर्ड हेस्टिंग्स था, अभी हम बात कर रहे हैं वॉरेन हेस्टिंग्स की। जब ये 1772 में बंगाल का गवर्नर बनकर आया तो भू राजस्व को वसूलने के लिए एक व्यवस्था बनाया कि भैया कैसे भू राजस्व को वसूलना है, टैक्स को, जमीन पर से टैक्स को वसूलना है। तो ये एक व्यवस्था बनाया और इसका नाम दिया इजारेदारी व्यवस्था। हमने क्या कहा कि 1772 में बंगाल का गवर्नर बनकर आता है वॉरेन हेस्टिंग्स और वो भू राजस्व को वसूलने के लिए एक व्यवस्था बनाता है जिसको उसने नाम दिया क्या, इजारेदारी व्यवस्था, या फिर इसी को, इसी का नाम दिया पंचसाला व्यवस्था। पंचसाला व्यवस्था। अब ये था क्या, इसको समझते हैं। पंचसाला व्यवस्था। अब ये कहा कि ये सबसे पहले जिस गांव में टैक्स वसूलना होगा वो सबसे पहले क्या किया, उस गांव में गया और ये क्या किया, सबसे पहले जैसे यहाँ पे क्या है, इजारेदारी है ना, इजारेदार का मतलब होता है जमींदार, इजारेदार का मतलब है जमींदार। तो ये किसी गांव में गया, जिस, जिस गांव में टैक्स वसूलना था वहाँ के आ, कुछ जमींदार को, जो बड़े-बड़े जमींदार थे, उसको बुलाया और कहा कि भैया ये जो है ना, ये प्लॉट है, ये ज़मीन है और इस पर से टैक्स वसूल कर देना है। यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी इधर तरफ बैठा हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी का मतलब फिलहाल अभी कौन है यहाँ पे, तो वॉरेन हेस्टिंग्स है। तो इस जमींदार को बोला कि कौन सबसे ज़्यादा टैक्स इस पर से वसूल कर देगा वो बोलो। मतलब ये क्या किया, तो इस ज़मीन के लिए ये बोली लगवाया कि कौन सबसे ज़्यादा टैक्स देगा। तो कोई ये आदमी बोला कि हम दस हज़ार रुपये सालाना देंगे, दूसरा बोला हो सकता है बीस हज़ार देंगे, तीसरा तीस हज़ार देंगे। इस, इसी तरीके से जो सबसे ज़्यादा टैक्स वसूल कर देता उसी को इस पूरे ज़मीन का मालिक बना दिया गया और उसको टैक्स वसूलने के लिए दे दिया गया। और ये पाँच साल के लिए हुआ करता था, पाँच साल में टैक्स लिया जाता था, पाँच साल के लिए था, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, तो पंचसाला व्यवस्था या फिर इजारेदारी व्यवस्था पड़ा। तो ये इस तरीके से एक व्यवस्था वॉरेन हेस्टिंग्स शुरू किया और ये सही तरीके से नहीं चल पाया, ये असफल रहा।
ये सही तरीके से नहीं चल पाया और सफल रहा, और ये व्यवस्था मुख्य रूप से बंगाल और बिहार में लागू किया गया था। ये ध्यान रखना है, मे भी इससे क्वेश्चन बन सकता है, बंगाल और बिहार के लिए इसको लागू किया गया था। इस तरीके से ये हो गया। फिर जब क्या हुआ, समय आगे बढ़ा और बात आया सत्रह सौ छियासी की, बात को समझना है। अब बात आ गया सत्रह सौ छियासी की, और भारत का गवर्नर जनरल बनकर आता है लॉर्ड कॉर्नवालिस। बातों को समझते जाना है और सारे सवाल हमारे यहाँ से सॉल्व होंगे। ये लॉर्ड कॉर्नवालिस का नाम सही से लिख लिया जाए, लॉर्ड कॉर्नवालिस बनकर आता है भारत का गवर्नर जनरल। अब ये क्या किया, भू राजस्व को वसूलने के लिए एक व्यवस्था बनाता है सत्रह सौ नब्बे में। सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में भू राजस्व को वसूलने के लिए एक व्यवस्था बनाया। फिर ये क्या किया, जो भी व्यवस्था बनाया था, ये क्या था ना कि ये जो भू राजस्व व्यवस्था बना रहा था ये पिछले जैसा ही था। पिछले जैसा मतलब वॉरेन हेस्टिंग्स जो बनाया था, जमींदार को बुलाकर उस पर बोली लगाया था। फिर ये वापस क्या किया, जमींदार को ही बुलाया, लेकिन ये बोली नहीं लगाता था, कौन सबसे ज़्यादा टैक्स देगा वो नहीं ये कर रहा था। ये क्या किया, सत्रह सौ नब्बे में पहले तो एक व्यवस्था बनाया, फिर ये आगे जाके सत्रह सौ तिरानवे में क्या किया, उस व्यवस्था को फिक्स कर दिया, मतलब टैक्स लेने का व्यवस्था फिक्स कर दिया। तो ये जो सत्रह सौ तिरानवे में टैक्स लेने का व्यवस्था फिक्स कर दिया कि भैया इतना ही टैक्स लिया जाएगा, इसी का नाम क्या दिया कॉर्नवालिस, इसी का नाम दिया अस्थाई बंदोबस्त। ध्यान से समझना है, हमने क्या कहा कि बात सत्रह सौ बहत्तर का था व्यवस्था, बात सत्रह सौ बहत्तर का था। लॉर्ड लॉर्ड हेस्टिंग्स जो है एक व्यवस्था बनाया, इजारेदारी व्यवस्था बनाया या फिर पंचसाला व्यवस्था बनाया, जिसमें से जमींदार को क्या बोला कि भैया जो जितना ज़्यादा बोली लगाएगा उसको ये ज़मीन का टैक्स लेने के लिए उसको दे दिया जाएगा, जो कि वो सफल नहीं रहा। उसी पर क्या हुआ, उसी को आगे बढ़ाते हुए सुधार करते हुए एक तरीके से लॉर्ड कॉर्नवालिस क्या किया, फिर से एक व्यवस्था सत्रह सौ नब्बे में शुरू किया और सत्रह सौ तिरानवे में उसको क्या किया, उस टैक्स लेने की व्यवस्था को फिक्स कर दिया कि भैया इतना ही टैक्स लिया जाएगा। क्या किया ये, और जो ये फिक्स कर दिया इसी का नाम क्या दिया, अस्थाई बंदोबस्त। इसी का दूसरा नाम क्या है, इसी का दूसरा नाम इस्तमरारी बंदोबस्त भी है। इस्त, पहले नाम देख लेते हैं, फिर इसके बारे में जो भी चीज़ें होगा उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। इस्तमरारी बंदोबस्त था, इसी का और नाम था जागीरदारी बंदोबस्त। इसी का नाम क्या है, जागीरदारी बंदोबस्त है। कितने नाम आ गया, सबसे पहले तो ये फिक्स कर दिया टैक्स लेने का, कितना टैक्स लेना है, तो इसलिए इसका नाम अस्थायी बंदोबस्त पड़ा। दूसरा इसका नाम इस्तमरारी बंदोबस्त भी कहा जाता है, जो ये सवाल में यहाँ पर पूछा गया। तीसरा इसको जागीरदारी बंदोबस्त भी कहा जाता है। दो और इसका नाम है जो कि मे भी हो सकता है कि अस्थायी बंदोबस्त ना देकर ये दे दे, तो इसको एक मालगुजारी बंदोबस्त भी कहा जाता है, मालगुजारी बंदोबस्त, ठीक है। और एक इसका नाम है आखिरी नाम विश्वेदारी बंदोबस्त।
हमारे बदलते एग्जाम के हिसाब से हमें ये सारा नाम ध्यान में रखना पड़ेगा, कोई भी नाम दिया जा सकता है। ये जो हमारा इस्तिमरारी बंदोबस्त है ये खुद से नहीं बनाया गया क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा हुआ ही क्वेश्चन है, इसलिए हमने सारे नाम को यहाँ पर रख दिया। तो बात क्या है, सत्रह सौ छियासी ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस जब भारत का गवर्नर जनरल बनकर आया तो वो सत्रह सौ नब्बे में भू राजस्व व्यवस्था को वसूलने के लिए एक कानून बनाया और उसको क्या किया, सत्रह सौ तिरानवे में जाकर फिक्स कर दिया कि भैया हमको इतना ही टैक्स लेना है। तो इसीलिए टैक्स फिक्स होने के कारण इसका नाम क्या रख दिया, अस्थायी बंदोबस्त रख दिया। और इसी का दूसरा नाम क्या है, इस्तिमरारी बंदोबस्त, और इसी का नाम है जागीरदारी बंदोबस्त या फिर मालगुजारी बंदोबस्त या फिर बिस्वेदारी बंदोबस्त। ये तो इसका नाम हो गया। और नाम अस्थायी बंदोबस्त कैसे पड़ा, तो टैक्स ये फिक्स कर दिया था। अब बात ये करते हैं कि भैया ये था क्या क्या। अब अगर हम बात करें, ये जो अस्थायी बंदोबस्त बनाया, कौन बनाया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस। इसको बनाने में, इस व्यवस्था को बनाने में एक व्यक्ति है जॉन शोर नाम का। ध्यान से इस नाम को रखना है ध्यान में कि जॉन शोर नाम का एक व्यक्ति था जो कि इस व्यवस्था को बनाने में अपना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान दिया था। कौन है ये, तो जॉन शोर नाम का व्यक्ति है। और यही व्यक्ति जॉन शोर है जो लॉर्ड कॉर्नवालिस के बाद आगे भारत का गवर्नर जनरल भी बनेगा। तो अगर हमसे ये सवाल बन जाए कि अस्थायी बंदोबस्त बनाने में आ, किसने सहायता प्रदान किया, तो जॉन शोर नाम का व्यक्ति था जो अस्थायी बंदोबस्त को बनाने में सहायता प्रदान किया था। इतना क्लियर है। अब आगे की बात हम ये करते हैं कि ये जो अस्थायी बंदोबस्त लगाया गया था, कहाँ कहाँ ये लगाया गया था। तो ये जो अस्थायी बंदोबस्त है, ये ध्यान रखना है कि ये बंगाल, ये बंगाल, बिहार, उड़ीसा, ये उस समय तो तीनों एक में ही था, तो बंगाल, बिहार और ये आ गया, थोड़ा सा राइटिंग में दिक्कत फिलहाल तो हो जाएगा, उड़ीसा में। और साथ ही साथ ये एक और नाम याद रखना है बनारस में, क्योंकि इन सब से सवाल बनता है। हमने क्या कहा, अस्थायी बंदोबस्त कहाँ कहाँ लागू किया गया, जगह की बात करें तो बंगाल, बिहार, उड़ीसा और बनारस में लागू किया गया। ये पूरे भारत के 19 प्रतिशत क्षेत्रफल पर ये अस्थायी बंदोबस्त को लागू किया गया। सबसे सवाल इसमें हमारा बन सकता है, बंगाल, बिहार, उड़ीसा और बनारस में लागू किया गया। कौन लागू किया, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस लागू किया। किसकी सहायता से, तो इसको जॉन शोर की सहायता से लागू किया गया था। उन्नीस प्रतिशत क्षेत्र जो है ये इस अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत आता था। अब एक्चुअल में क्या था, हाँ, इसमें क्या होता था कि जमीन का मालिक कौन होता था। अभी तुरंत हमने क्या कहा कि ये पहले इजारेदारी व्यवस्था जैसा ही है, ठीक है। तो इसमें जमीन का मालिक कौन रहेगा, तो ये ध्यान रखना है, जमीन का मालिक जमींदार रहेगा। उसी को सौंप दिया गया कि भैया तुमको टैक्स वसूल कर देना है। तो हमने क्या कहा कि जमींदारी, सॉरी, इसमें मालिक कौन रहेगा, अस्थाई बंदोबस्त में तो हमने कहा अस्थाई बंदोबस्त में मालिक किसको बना दिया गया, तो गांव का जो सबसे बड़ा जमींदार होगा उसको मालिक बना दिया कि भैया तुम टैक्स वसूल कर दो। अब टैक्स वसूल कर क्या करेगा ये, इसको जितना मन होगा टैक्स वसूलेगा, इस पर कोई नियंत्रण, जमींदार पर कोई नियंत्रण नहीं था कि भैया आपको टैक्स कितना लेना है। ये फिक्स ये बात था। तो अब फिक्स ये बात था कि जितना भी टैक्स लेगा उसका एक बटे ग्यारह भाग ये अपने पास रखेगा और ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या करेगा तो दस बटे ग्यारह भाग ये ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देगा। तो यही जो फिक्स है ना, ये बातें जो फिक्स है कि जमींदार जो भी टैक्स लेगा उसका एक बटे ग्यारह रखेगा और दस बटे ग्यारह उसको ईस्ट इंडिया कंपनी को देना पड़ेगा, इसीलिए इसको अस्थाई बंदोबस्त कहा गया। हाँ, लेकिन ये ध्यान पे रखना, ये किसानों का शोषण करने वाला क्यों हुआ, तो किसानों का शोषण करने वाला, काश्तकारों का शोषण करने वाला इसलिए हुआ क्योंकि इस जमींदार पर कोई सरकारी नियंत्रण नहीं था, ये जितना मन होता था उतना ये टैक्स वसूल सकता था। तो भैया फिक्स किस बात की, तो फिक्स इसी बात की कि एक बटे ग्यारह ये रखेगा और ईस्ट इंडिया कंपनी को दस बटे ग्यारह दे देगा। ये दर हो गया अस्थाई बंदोबस्त का। इतना बातें कम से कम हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। अब कुछ बातें और हैं जिसको अगर हम लोग ध्यान में रख लेते हैं तो मेरे ख्याल से इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं छूटेगा। क्या हुआ था कि इसी से अस्थाई बंदोबस्त से एक कानून निकल कर आया। ध्यान से समझना हमने क्या कहा है, हमने क्या कहा सॉरी, कि ये जमींदार को टैक्स वसूलने के लिए दे दिया गया। जमींदार को क्या कहा जाता था, एक टाइम दे दिया जाता था कि इतना टाइम में आपको टैक्स, फलाना टैक्स वसूल कर देना है। तो शाम तक का टाइम रखा जाता था, शाम तक का टाइम रखा जाता था, कोई एक डेट दे दिया गया, उस डेट के शाम तक में इसको टैक्स वसूल कर देना होता था। तो अगर वो जमींदार शाम तक में टैक्स वसूल कर नहीं दिया जाता, नहीं देता था, तो उस जमींदार का पूरा का पूरा जमीन जो है वो छीन लिया जाता था, उसे छीन लिया जाता था। तो इसीलिए ये जो जमींदार से टैक्स पूरे के पूरे नहीं देने के कारण जो जमींदार से जो जमीन छीन लिया जाता था, यहीं से एक कानून निकल कर आया, सूर्यास्त कानून। यहीं से ये कानून निकल कर आ गया, सूर्यास्त कानून। अगर हमसे ये सवाल दे दें कि ये सूर्यास्त कानून किससे संबंधित है, तो भू राजस्व व्यवस्था से संबंधित है, उसमें भी अस्थाई बंदोबस्त से संबंधित है। तो अब क्या होता था कि अगर वो टैक्स नहीं दिया तो उसका जमीन तो छीना गया, जमीन छीन लेता था ईस्ट इंडिया कंपनी, और क्या करता था, किसी दूसरे जगह, किसी दूसरे जगह, उस गांव के नहीं, किसी दूसरे जगह के व्यक्ति को क्या करता था, तो वो जमींदारी दे देता था, मालिक बना देता था। तो इस कंडीशन में क्या हुआ, एक अपने आप फिर से एक जमींदारी प्रथा निकल कर आ गया। कौन सा, तो उसका नाम है अनुपस्थित जमींदारी प्रथा। ध्यान से समझना हमने क्या कहा, अनुपस्थित अनुपस्थित जमींदारी व्यवस्था, अनुपस्थित जमींदारी व्यवस्था। अब एक्चुअली में ये था क्या, ये कहा कि भाई इसका तो जमींदारी छीना गया और ये जमींदारी छीन कर किसको दे दिया गया, किसी दूसरे जगह के जमींदार को दे दिया गया। अब बात ये था कि वो जमींदार तो, तो खुद तो आके टैक्स लेता नहीं, वो बीच में कई सारे लोगों को रखा। अब ये टैक्स इससे लेता था, ये टैक्स इससे लेता था और ये टैक्स आखिर में जाके एक जमींदार को मिलता था, वो जाके ईस्ट इंडिया कंपनी को देता था। इस कंडीशन में क्या हुआ, तो जो किसान थे, जो काश्तकार थे, उन पर शोषण क्या हुआ, उन पर शोषण बढ़ गया और बीच में एक्चुअल में जो मालिक था उसके नहीं होने के कारण इसका नाम क्या पड़ा, अनुपस्थित जमींदार व्यवस्था पड़ा। तो इतना चीज़ें अगर हम लोग याद रखते हैं अस्थायी बंदोबस्त में तो हमसे सवाल नहीं के बराबर छूटेंगे। चलिए तो देखते हैं क्या-क्या सवाल है, उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला सवाल हमारा हो गया, इस्तमरारी बंदोबस्त किसने लागू किया। तो यह अभी तुरंत हम लोग देखें कि इस्तमरारी बंदोबस्त कौन लागू किया, कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस। कब, तो सत्रह सौ तिरानवे में इसको लागू किया। इसी का नाम क्या है, तो अस्थायी बंदोबस्त है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके प्रशासन काल में अस्थायी बंदोबस्त को प्रारंभ किया गया। भैया फिर से वही सवाल है, अस्थायी बंदोबस्त किसके शासन में शुरू किया गया, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासन में शुरू किया गया। बातों को अगर समझ ले तो सारा क्वेश्चन हमारा आसान ही पड़ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अस्थायी बंदोबस्त किससे किया गया। अस्थायी बंदोबस्त पूछ रहा है किससे किया गया। ऑप्शन है जमींदार से, किसान से, मजदूर से, व्यापारी से। तो अभी हम लोग तुरंत देखे थे कि जमींदारी व्यवस्था में क्या हुआ था कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो था, लॉर्ड कॉर्नवालिस जो था, वो क्या किया, गांव के सबसे बड़े जमींदार को क्या किया, तो टैक्स वसूलने का काम सौंपा। तो मालिक किसको बनाया गया था, जमींदार को। टैक्स भी जमींदार से, ओवरऑल पूरा का पूरा टैक्स जमींदार से लेता था और जमींदार क्या करता था, छोटे छोटे किसान जो होते थे, काश्तकार, उससे लिया करता था। तो अस्थायी बंदोबस्त किससे किया गया, तो जमींदार से किया गया था। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अब हमारा सवाल है, किस गवर्नर जनरल ने भारत में अस्थायी भू राजस्व व्यवस्था को स्थापित किया। तो भैया भू अस्थायी, अस्थायी भू राजस्व व्यवस्था को किसने शुरू किया, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस शुरू किया। वही अगर हमसे पूछता कि इस भू, अस्थायी भू राजस्व व्यवस्था को बनाने में किसने सहायता प्रदान किया, तब हम लोग उत्तर करते जॉन शोर। चलिए नेक्स्ट अगले सवाल पर आते हैं कि लॉर्ड कॉर्नवालिस का अस्थायी बंदोबस्त लागू कब किया गया, तो सत्रह सौ तिरानवे में इसको लागू किया गया था लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण क्या था। परमानेंट सेटलमेंट मतलब अस्थायी बंदोबस्त। बिहार ही क्या, जहां जहां ये लागू किया गया था इसका उद्देश्य यही था कि भू राजस्व का निर्णय करना कि भाई कितना भू राजस्व लेना है। तो अगर इसमें आए तो ऑप्शन अगर देखें तो जमींदारों का जमीन पर अधिकार न रहना, जमींदारों के लिए जमीन पर वंश परंपरागत अधिकारों को स्वेच्छा से हस्तांतरित करने का अधिकार, ऐसा कुछ हम लोग पढ़े नहीं थे। भू राजस्व का राजस्व निर्णय करना, यही हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा कि परमानेंट सेटलमेंट अस्थायी बंदोबस्त लागू करने का उद्देश्य क्या था, कारण क्या था, तो भू राजस्व निर्धारित करना था कि भैया टैक्स कितना जमीन पर लेना है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं।
अब हमारा सवाल है रैयतवारी से संबंधित है, तो चलिए फिर से हम लोग क्या करते हैं, रैयतवारी को डिस्कस कर लेते हैं, फिर से रिलेटेड जो भी सवाल होगा उसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे। तो अब बात आती है एक फिर से नया व्यवस्था, और जिसका नाम क्या है, तो इसका नाम है रैयतवारी। चलिए थोड़ा सा स्पेस जरूरी है, तो इस व्यवस्था का नाम क्या है, रैयत, रैयतवारी। चलिए एक्चुअली में अब ये था क्या, इसको समझ लेते हैं। रैयतवारी व्यवस्था कुछ ही चीजें हैं जिसको ध्यान में रखना है। सबसे पहले ये रैयत व्यवस्था, रैयतवारी व्यवस्था शुरू करने वाला व्यक्ति कौन था, तो अलेक्जेंडर रीड नाम का एक व्यक्ति था। अलेक्जेंडर रीड नाम का एक व्यक्ति था जो सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी के आसपास, आसपास नहीं, सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में ही तमिलनाडु, मतलब उस समय का मद्रास का एक क्षेत्र था बारह महल, बारह महल, उस क्षेत्र में क्या किया, रैयतवारी बंदोबस्त को लागू किया। अब रैयतवारी है क्या, इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करते हैं। हमने क्या कहा कि जो रैयतवारी व्यवस्था है जो भू राजस्व से संबंधित है कि टैक्स जमीन पर कितना लेना है, इसको सबसे पहले कौन शुरू किया, तो अलेक्जेंडर रीड नाम का एक व्यक्ति था जो सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में बारह महल क्षेत्र में, बारह महल क्षेत्र कहाँ पर था, तो अभी जो तमिलनाडु है उस समय मद्रास कहलाता था, तो मद्रास के क्षेत्र बारह महल में रैयतवारी व्यवस्था शुरू किया गया। उसके बाद एक टॉमस मुनरो नाम का एक व्यक्ति, टॉमस मुनरो, इससे पहले हम लोग हेक्टर मुनरो के बारे में पढ़े थे जो कि बक्सर के युद्ध में था। यहाँ पर कौन आया, टॉमस मुनरो। टॉमस मुनरो क्या किया, ये मद्रास का गवर्नर बना ये 1820 ईस्वी में, और ये पूरे के पूरे मद्रास इलाके में क्या किया, तो रैयतवारी को, रैयतवारी को लागू किया। फिर से बात यह है कि अलेक्जेंडर रीड नाम का व्यक्ति था, सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में बारह महल तमिलनाडु का क्षेत्र मद्रास में इसको लागू किया। फिर जब टॉमस मुनरो, टॉमस मुनरो मद्रास का गवर्नर बना तो पूरे के पूरे मद्रास वाले इलाके में अठारह सौ बीस में इसको लागू किया। इसीलिए रैयतवारी शुरू करने में टॉमस मुनरो का ही नाम आता है। और एक व्यक्ति का नाम याद रखना, एल्फिंस्टन नाम का एक व्यक्ति था, एल्फिंस्टन, एल्फिंस्टन, एल्फिंस्टन नाम का एक व्यक्ति था। जब ये बम्बई का गवर्नर बना तो अट्ठारह सौ पच्चीस ईस्वी में, तो ये पूरे के पूरे बम्बई वाले इलाके में क्या किया, तो इस व्यवस्था को लागू किया। तो यहाँ से दो सवाल निकल कर आए, रैयतवारी व्यवस्था से संबंधित व्यक्ति कौन कौन सा है, Alexander Read, Thomas Munro, Elphinstone. Alexander Reid, अच्छा इसमें शुरू करने वाला एक्चुअल में मतलब व्यापक तरीके से शुरू करने वाला पूछे तो टॉमस मुनरो था जो मद्रास में शुरू किया और कब, अठारह सौ बीस ईस्वी में। एल्फिंस्टन जब बम्बई का गवर्नर बना तो अठारह सौ पच्चीस ईस्वी में ये पूरे बम्बई में लागू किया। तो अलेक्जेंडर रीड, टॉमस मुनरो और एल्फिंस्टन नाम का व्यक्ति रैयतवारी से संबंधित हुआ। कहाँ कहाँ ये, तो मद्रास और बम्बई में खास करके ये रैयतवारी व्यवस्था रहेगा। साथ ही साथ असम और कुर्ग वाले क्षेत्र में भी ये व्यवस्था प्रचलित था। असम और असम और कुर्ग वाले क्षेत्र में भी रैयतवारी व्यवस्था प्रचलित था। इतना बातें इसमें फिलहाल हमको याद रखना है। फिर आगे अगर बढ़ते तो ये पूरे भारत के इक्यावन प्रतिशत क्षेत्र पे, पूरे भारत के इक्यावन प्रतिशत क्षेत्र पर रैयतवारी व्यवस्था लगा हुआ था। अब इसका विशेषता या था, ये था कि रई, इससे पहले हम लोग अस्थायी बंदोबस्त पढ़े थे जिसमें मालिक किसको बना दिया गया था, मालिक जमींदार को बनाया था। मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी पूरे का पूरा टैक्स किससे लेता था, जमींदार से, और जमींदार लेता था किसान से, काश्तकार से टैक्स लिया करता था। लेकिन रैयतवारी में क्या हुआ ना कि ईस्ट इंडिया कंपनी ये बोला, रैयत, इस रैयत का मतलब होता है किसान, रैयत का मतलब हो गया किसान। रैयतवारी में क्या हो गया, ईस्ट इंडिया कंपनी बोला कि भैया अब हम तुमसे डायरेक्ट लेंगे टैक्स, बीच में कोई नहीं रहेगा। तो इसमें मालिक कौन हुआ, तो रैयतवारी में, रैयतवारी में जमीन का मालिक हो गया किसान हो गया। इसका मतलब जमीन का मालिक होने का मतलब है कि ये डायरेक्ट टैक्स देगा ईस्ट इंडिया कंपनी को। इक्यावन प्रतिशत क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल पर है और रैयतवारी में मालिक कौन हुआ, तो किसान हुआ, क्योंकि किसान ही प्रत्यक्ष रूप से क्या करेगा, तो ईस्ट इंडिया कंपनी को टैक्स देगा। ये बातें हो गई। अब इसमें टैक्स तो लगभग फिक्स नहीं था कि कितना टैक्स लिया जाएगा, लेकिन इसकी सबसे बड़ी विशेषता ये था कि टैक्स लगाने से पहले क्या होता था, भूमि का सर्वेक्षण किया जाता था। भूमि का सर्वेक्षण किया जाता था कि भैया कितना क्या उपज हो रहा है, उसी के हिसाब से टैक्स लगाया जाता था, उसके हिसाब से मूल्य का निर्धारण किया जाता था। तो हमने ओवरऑल क्या कहा कि एक रैयतवारी व्यवस्था आया जिसको शुरू करने में सबसे पहले अलेक्जेंडर रीड नाम का एक व्यक्ति था जो सत्रह सौ बिरानवे ईस्वी में मद्रास के बारामहल क्षेत्र में इसको लागू किया। फिर टॉमस मुनरो नाम का एक व्यक्ति था जो अठारह सौ बीस ईस्वी में पूरे मद्रास में रैयतवारी को लागू किया। फिर एल्फिंस्टन नाम का एक व्यक्ति था जो अठारह सौ पच्चीस में पूरे बम्बई में इसको लागू किया। असम और कुर्ग में भी रैयतवारी व्यवस्था लागू हुआ। फिर ये पूरे भारत में इक्यावन प्रतिशत क्षेत्रफल पर रैयतवारी रहा। रैयत का मतलब होता है किसान। इसमें मालिक कौन हुआ, तो किसान को बनाएगा। ईस्ट इंडिया कंपनी को ये डायरेक्ट टैक्स देता था, बीच में कोई आ, बीच में कोई नहीं रहता था ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स वसूला जाए। ये डायरेक्ट ईस्ट इंडिया कंपनी को ही आ, टैक्स दिया करता था। और इसमें टैक्स फिक्स नहीं था। टैक्स लगाने से पहले भूमि का सर्वेक्षण किया जाता था, फिर उसके बाद मूल्य निर्धारण किया जाता था, टैक्स का निर्धारण किया जाता था। तो इतना बातें हमें रैयतवारी में ध्यान रखना पड़ेगा। चलिए तो अब इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है उसको हम लोग देख लेते हैं कि है क्या। चलिए हमारा सवाल है कि रैयतवारी के प्रारंभ से संबंधित नाम कौन कौन सा है। तो भैया यहाँ तीन दे रखा है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ये तो अस्थायी बंदोबस्त है, अलेक्जेंडर रीड, टॉमस मुनरो, ये दोनों व्यक्ति थे। एल्फिंस्टन था वो तो नाम है नहीं यहाँ पर, तो अलेक्जेंडर रीड और टॉमस मुनरो दो और तीन, दो और तीन कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी में है।
चलिए अगले सवाल। अच्छा, ये तो एक थोड़ा सा अलग सवाल आ गया, लेकिन फिर इसको डिस्कस कर ही लेते हैं। अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः स्थापित किया गया था। अच्छा, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, एक अलग सवाल इसमें आ गया है कि क्या हुआ था जब लॉर्ड डलहौजी 1848 ईस्वी में भारत का गवर्नर जनरल बनकर आया था, तो यहाँ पर क्या किया कि भारत में जो देसी रजवाड़े थे उसको मिलाने के लिए एक नया पॉलिसी लगाया कि भैया जो जो देसी रजवाड़ा है उसको अपना पुत्र नहीं है तो वो गोद नहीं लेगा। इस कंडीशन में क्या होगा कि उसका जो राज्य होगा, देसी रजवाड़ा होगा, उसको ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया जाएगा। इस तरीके से करके कई देसी रजवाड़ों को मिलाया, जैसे कि सबसे पहले ये सतारा को मिलाया था, फिर जैतपुर, संभलपुर, उदयपुर, फिर झांसी हो गया, नागपुर, सिक्किम, इन सबको ये मिलाया था। तो इसको क्या हुआ था, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई थी, उसके बाद अठारह सौ अंठावन ईस्वी में महारानी विक्टोरिया का एक नवंबर एक नवंबर अठारह सौ अंठावन में महारानी विक्टोरिया का एक घोषणा किया गया, जिसमें ये कहा गया, कई सारे घोषणा किया गया था, जिसमें से एक ये था कि अब जो ईस्ट इंडिया कंपनी वो गोद लेने की नीति को पुनः स्थापित कर देगा कि भाई अब जो भी देसी रजवाड़ा है वो गोद ले सकता है। तो इस गोद लेने को पुनः स्थापित कब किया गया था? एक नवंबर का अठारह सौ अंठावन के महारानी विक्टोरिया की घोषणा में। तो हमारा ऑप्शन नंबर ये महारानी विक्टोरिया सामग्री की घोषणा अठारह सौ अंठावन की सामग्री की घोषणा में ये किया गया था। क्लियर। चलिए तो नेक्स्ट में आते हैं, और इस घोषणा को याद रखना, इस घोषणा को लॉर्ड कैनिंग पढ़ा था, क्योंकि वही उस समय गवर्नर जनरल था भारत का और वही वाइसराय बना था। जब ये भारत सरकार अधिनियम जब आया था तब ये वाइसराय बना था। चलिए नेक्स्ट आगे हम लोग आते हैं फिर से वापस रैयतवारी पे। हमारा सवाल है रैयतवारी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ लागू किया गया था? तो रैयतवारी सबसे पहले मद्रास में लागू किया गया था, और वही अगर अस्थायी बंदोबस्त कहेगा तो बंगाल में लागू किया गया था। सवाल है हमारा कि भू राजस्व के अस्थायी बंदोबस्त एवं रैयतवारी बंदोबस्त प्रणाली शुरू की गई। अच्छा, अस्थायी बंदोबस्त कहाँ शुरू किया गया था? बंगाल, बिहार, उड़ीसा में, और रैयतवारी मद्रास में। तो बंगाल और मद्रास कहाँ है? तो ऑप्शन नंबर ए में बंगाल और मद्रास है। और क्रमशः लगा हुआ है तो पहले अस्थायी बंदोबस्त है तो पहले आ जाएगा बंगाल, और फिर उसके बाद बाद में है रैयतवारी, तो रैयतवारी मद्रास में, तो बाद में आ गया मद्रास। ये नहीं कि ये मद्रास और बंगाल कर देना है, क्रमशः लगा हुआ है इसीलिए क्रम से उत्तर करना है। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है थॉमस मुनरो भू राजस्व बंदोबस्त से संबंधित है। अच्छा, थॉमस मुनरो का संबंध किस भू राजस्व व्यवस्था से है? तो थॉमस मुनरो रैयतवारी व्यवस्था से संबंधित है। अस्थायी बंदोबस्त से बात करेगा तो अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस और महालवारी अभी पढ़े नहीं, आगे हम लोग डिस्कस महालवारी को भी कर लेते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रैयतवारी बंदोबस्त के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो रैयतवारी में बोल रहा है इसके बारे में क्या था, तो किसानों द्वारा लगान सीधे सरकार को दिया जाता था। बिल्कुल सही है कि किसान डायरेक्ट जो है सरकार को टैक्स दिया करता था। फिर क्या सही सरकार रैयत को पट्टे पर देते थे, रैयत का मतलब किसान या फिर ज़मीन भी कह सकते हैं, उसको सरकार पट्टे पर देते थे, ये भी बात सही है। तीसरा है कर लगाने से पूर्व भूमि का सर्वेक्षण और मूल्य निर्धारण किया जाता है, ये भी हम लोग डायरेक्ट अभी पॉइंट पर है, ये दोनों पॉइंट तो डायरेक्ट हमारा था तो ये दोनों तो मिल गया। और ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि सरकार रैयत को पट्टे पर किराए पर जारी कर किया करता था। चलिए, जिसके कारण शोषण थोड़ा बहुत अपेक्षाकृत कम हुआ करता था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह प्रथा जिसके तहत किसान स्वयं भूमि का मालिक होता है और सरकार को भू राजस्व के लिए भू राजस्व के जाना जाता है, भुगतान के लिए जिम्मेवार माना जाता है। मतलब हमसे सवाल ये पूछ रहा है वह प्रथा कौन सा है जिसमें किसान स्वयं भूमि का मालिक होता था। तो रैयतवारी एक ऐसा प्रथा था जो अभी हम लोग डिस्कस किए, जिसमें किसान स्वयं जमीन का मालिक हुआ करता था क्योंकि वो tax direct East India Company को दिया करता था। चलिए तो अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अब हमारा सवाल है, असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना। अच्छा, इससे पहले जो है असम चाय कंपनी से पहले एक महालवारी व्यवस्था है, उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। एक क्या हुआ, भू राजस्व का एक महत्वपूर्ण ये भी व्यवस्था है, एक नाम ये था महाल, महालवारी व्यवस्था। महाल का मतलब होता है मुखिया या फिर लंबरदार, ये बोल सकते हैं। अब इसमें क्या था, दो तीन पॉइंट इसमें ध्यान में रखना है। इस महालवारी व्यवस्था को शुरू करने वाला व्यक्ति था हॉल्ट मैकेंजी नाम का एक व्यक्ति था। Holt Mackenzie, Mackenzie, Holt Mackenzie नाम का एक व्यक्ति था जो कि महालवारी व्यवस्था को लागू किया था। ये 1822 ईस्वी की बात है। महालवारी व्यवस्था शुरू किया गया कब, 1822 में। वही अगर रैयतवारी बोले तो 1820 में, महालवारी 1822 ईस्वी में। ये क्या था, कहाँ पर ये शुरू किया गया था, तो जो संयुक्त प्रांत, जो अभी उत्तर प्रदेश का इलाका है उसको संयुक्त प्रांत बोला जाता था, संयुक्त प्रांत में, उसके बाद मध्य प्रांत और पंजाब में, संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत और कहाँ पर, तो ये पंजाब में महालवारी व्यवस्था लागू किया गया था। अब ये महालवारी व्यवस्था ये भी देख लेते हैं कि ये 19% क्षेत्र पर था, सॉरी 30% क्षेत्र पर, अस्थायी बंदोबस्त 19% क्षेत्र पर, उसके बाद रैयतवारी 51% क्षेत्र पर, महालवारी 30% क्षेत्रफल पर महालवारी व्यवस्था लागू था। इस महालवारी व्यवस्था में जमीन का जो मालिक है वो गांव के महाल को बना दिया गया, मतलब गांव के मुखिया को बना दिया गया या लंबरदार को बना दिया गया। अगर इसमें ये ऐसा सवाल बोले कि महालवारी व्यवस्था में जमीन का मालिक किसको बनाया गया था, तो गांव के मुखिया को या फिर गांव के लंबरदार को मालिक बना दिया गया था। तो इससे महालवारी व्यवस्था से इससे ज़्यादा सवाल नहीं बन सकता है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा सवाल है, असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना कब हुई? तो ये जो असम चाय कंपनी है, ये ध्यान में रखना है, भारत का सबसे पहला चाय कंपनी है, भारत का सबसे पहला पुराना, सबसे पुराना कह दे, सबसे पुराना चाय कंपनी है द असम कंपनी या फिर द असम चाय कंपनी ये नाम है। और ये अट्ठारह सौ उनचालीस में स्थापित किया गया था और ये जो है ब्रिटिश जो है इंग्लैंड में स्थापित किया था। ध्यान ये रखना है कि इसको इंग्लैंड में ब्रिटिश स्थापित किया था पाँच लाख पूंजी के साथ। और इसका मुख्यालय जो है ना, मुख्यालय बनाया था असम में एक जगह है नजीरा, असम में एक जगह है नजीरा, वहाँ पे इसका मुख्यालय बनाया गया था असम चाय कंपनी का। तो ये अठारह सौ उनचालीस में स्थापित किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रिटिश भारत में सैन्य बल पर केंद्रीय राजस्व का कितना प्रतिशत व्यय होता था, मतलब ब्रिटिश जो है सैनिक पर कितना खर्च करता था। तो ये एक डिस्प्यूटेड क्वेश्चन है, इसका अभी तक फिक्स आंसर तो नहीं मिल पाया है कि भैया कितना, अलग-अलग बुक में अलग-अलग ये दे रखा है। तो ज़्यादातर बुक में क्या है ना कि ये चालीस प्रतिशत उत्तर दे रखा है कि ब्रिटिश जो है सेना पर चालीस प्रतिशत रुपये अपने व्यय का खर्च किया करता था।